नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल creative Zone में। जैसा कि हम जानते हैं कि त्योहारों का मौसम आ चुका है और हमें बहुत सारे काम है और अभी हमें घर को भी सजा कर रखना है। तो इसके लिए मैं आज आपको toran के डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत जल्दी बनता है और इसे बनाने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। toran को बनाने के लिए तीन मेन पार्ट है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पहला पार्ट बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने थोड़े से बड़े ये चार पत्ते लिए हैं। अब हमें करना क्या है, तो इस तरह से हमें इन पत्तों को इस तरह से एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रखेंगे जैसे ये प्लस का साइन बन जाए। आप चाहे तो इसे सील सकते हैं, लेकिन Diwali में बहुत सारा काम होता है तो इसे हमें जल्दी बनाता होता है, तो इसलिए हमें इसे इस तरह से स्टेपल कर लेंगे। बस एक बात का ध्यान रखना है कि जब मेरा ये toran यूज हो जाए तो हम इसे पिन को निकाल कर इसे डस्टबिन में डालेंगे और इस तरह से हमें चारों तरफ से इसे पिन कर लेना है। तो ये पहला पार्ट बन गया। और दूसरे पार्ट में क्या करना, फिर से मैंने चार पत्ते लिए और ये पत्ता थोड़ा सा छोटा, तो इस तरह से इसे भी हमें इसी तरह से प्लस का साइन बनाना है। तो देखिए इस तरह से, और इसके बाद हमें इस तरह से इसे पीछे से इस तरह से टर्न करते हुए एक दूसरे को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। देखिए इस तरह से। बस ध्यान रखना है कि इसका जो ये साइज है वो इक्वल हो। और फिर यहाँ से यहाँ इस तरह बनाते हुए यहाँ भी इसी तरह से हमें स्टेपल कर लेना है। और जो भी इस तरह से कुछ भी अगर आपको एक्स्ट्रा दिखे तो बस हमें इस तरह से इसे कट कर लेना है। और तीसरा पार्ट, तो अब हम तीसरे में हमें पार्ट में ये करना है कि इस तरह से हमें पत्ता को लेते हुए इस तरह से यहाँ से कट कर लेंगे और यहाँ से भी हल्का सा कट कर लेंगे और इसे हम अपने फिंगर में इस तरह से राउंड का शेप कर लेंगे। देखिए इस तरह से। अगर आप स्टेपल कर पाते हैं तो स्टेपल कर लीजिए, वरना हम लोग बहुत इजीली देख अगर पेपर पिन लेके इस तरह से हमें पिन कर लेना है इस तरह से। और इसी तरह से हमें इन सारे पत्तों को बना लेना है। बस फिंगर में इस तरह से हमें, और फिर इस तरह से यहाँ पे पेपर पिन लगा लेंगे और एक एक कर करके हमें इन सारे पत्तों को इसी तरह से बना लेंगे। तो इसके लिए आप अपने पसंद का कोई भी फूल ले लीजिए। और फिर मैंने इस तरह से नीडल में थ्रेड डाल लिया। आपको जितना भी लंबा बनाना उतना लंबा आप थ्रेड ले लीजिए। और यहाँ पे बस एक काम करना कि मैंने सेम लेंथ का एक और थ्रेड ले लिया। अब हम इन सबको एक साथ मिलाएंगे। तो देखिए करना क्या है, तो सबसे पहले हम इस तरह से दो फूल लेंगे और इस तरह से इन फूलों के बीच से हमें नीडल को निकाल लेना। मैंने यहाँ एक फूल लिया और दूसरे फूल को भी इसी तरह से। और नेक्स्ट ये जो मैंने रोल बनाया था इस रोल को लेना है और यहाँ पे इस तरह से हमें इसे निकाल लेना है और इसको यहीं पे हमें इसे इस तरह से छोड़ देना है। और वो जो मैंने दूसरा वाला थ्रेड लिया उसे भी हमें इस तरह से नीडल में डाल लेना है। अब मैंने दूसरे थ्रेड में नीडल को डाल लिया और सेम इसी तरीके से फिर से हमें दो फूल लेना, इन दोनों फूल के बीच से इस तरह से नीडल को हम निकाल लेंगे। और फिर से इस तरह से देखिए एक रोल लेंगे और फिर हमें ये जो मेरा दूसरा वाला थ्रेड है इसे भी हमें इसी तरह से इस नीडल में इन कर लेना है। उसके बाद मैं आगे बताऊंगी कि हमें आगे क्या करना है। इस तरह से दो फूल और एक पत्ता मैंने दोनों थ्रेड में डाल लिया। उसके बाद दोनों थ्रेड को मैंने इस तरह से नीडल में डाल दिया। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, फिर से एक रोल लेंगे और इसके बीच से इस तरह से हमें नीडल को निकाल लेना है। और इसके बाद जो हमने ये छोटे वाले पत्ते से बनाया था इसके ठीक सेंटर में इस तरह से हमें नीडल को डाल लेना है इस तरह से। फिर हमें ये वाला पार्ट, तो इसे हमें करना क्या है, इसे हमें अपोजिट साइड से देखें ये जो पत्ता है इसे नीचे रखना और इस तरह से इसके बीच से हमें नीडल को निकाल लेंगे। और इसके बाद इस तरह से फिर से हमें ये फ्लावर लेना है। एक एक करके हम लगभग छः से सात फ्लावर हमें इसके बीच से निकाल लेना है। देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले छः फ्लावर लगा लेंगे, उसके बाद एक बार देख लेंगे, उसके बाद हम अगर ज़रूरत हो तो और एक दो फ्लावर डाल लेंगे। तो इस तरह से एक एक करके हमें इन फूलों के बीच से, बहुत सिंपल सा है और ये बनने के बाद बहुत खूबसूरत लगेगा। आप चाहे तो इसे एक दिन पहले बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं और Diwali के दिन हम इसे लगा सकते हैं, क्योंकि Diwali के दिन बहुत काम होता है तो toran बनाने में भी समय जाता है। लेकिन ये toran है बहुत आसानी से और जल्दी बनने वाला। ये देखिए जैसे मैंने छः फ्लावर लगा लिया, तो एक बार इस तरह से हमें ये जो पत्ता का किनारा यहाँ रख के इस तरह से हमें इन चारों को इस तरह से देखिए एक बार इन चारों को हम इस तरह से जॉइंट करेंगे और इसे इस तरह से देखना है कि देखिए इस तरह से अगर हम साइड से देखें इस तरह से, तो यहाँ पे एक फूल और जाएगा। तो इस तरह से मैं यहाँ पे एक बीच में एक फूल और डालूंगी।
और एक एक करके इन पत्तों को के, के किनारे से देखिए इस तरह से मैंने नीडल को निकाल लिया। यहाँ से अब हम यहाँ आएंगे, चारों पत्तों को एक एक करके हमें इस तरह से इसके बीच से नीडल को निकाल लेना है। देखिए इस तरह से। और फिर ये मेरा चौथा है तो यहाँ भी इसी तरह से मैंने निकाल लिया, देखिए इस तरह से। और फिर नेक्स्ट हम करेंगे, फिर से हमें इसी तरह से दो फूल लेने हैं। अब ये मेरे अनुसार है कि इसे हमें कितना लंबा रखना है, आपको जितना लंबा रखना है उसी तरह से दो फूल, फिर इसके बाद एक रोल इस तरह से देखिए, फिर यहाँ पे एक रोल डालेंगे। जितना आपको इसका हाइट चाहिए उस अनुसार हमें फूल और रोल डालते जाएंगे। दो फूल एक रोल, दो फूल एक रोल, इसी तरह से हमें इसे जितना लंबा चाहिए हमें कर लेना है। आप देख ही रहे कितना आसानी है, बस थोड़ा सा तैयारी अगर हम कर लेते हैं तो ये बन एक बनने में बहुत आसानी होता है।
तो देखिए मेरा ये toran बनकर तैयार है। अभी मैंने इसे रखा है इसलिए वो उतना अच्छा नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर इसे आप इस तरह से हैंग करेंगे तो ये बहुत अच्छा से लगेगा। तो इसी तरह से हमें दो बनाना है, दरवाजे के दोनों साइड हम इसे टांग लेंगे। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे ज़रूर शेयर करिए अपने दोस्तों को। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ इसी तरह से सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैंने अपने youtube channel में बहुत सारे toran के डिज़ाइन डाले हैं। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे ज़रूर लाइक करिए। कमेंट बॉक्स में जाकर अगर इस वीडियो के बारे में कुछ भी बोलना हो तो आप ज़रूर कमेंट करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।